ज़्यादा नहीं मैं कहता हूँ, मैं अपने ज़िले की गारंटी लेता हूँ। मेरे मुजफ्फरनगर और सहारनपुर ज़िले के जो मैं लड़के छांट करके लाऊं, एक बार प्लीज़ हमें सेवा का मौका अवश्य दें। दिल्ली नहीं, पूरे हिंदुस्तान से हम इन सभी खिलाफत के आंदोलन के पक्ष में खड़े हुए लोगों की तशरीफ़ बैंगन जैसी कर देंगे, ये मैं गारंटी लेता हूँ। आज वो यहाँ पर सेक्युलरिज्म की भाप भर रहे हैं, उनके सत्तावन देश हैं, उसमें से किसी को भी बता दे कि वो एक भी इस्लामिक राष्ट्र सेक्युलर हो, वो इस्लामिक राष्ट्र है इसीलिए क्योंकि वो सेक्युलर नहीं है। वहाँ पर एक भी मुसलमान को कभी भी, आप दुबई जाइए, सऊदी अरब जाइए, ये जितने भी यहाँ पर आंदोलन कर रहे हैं, ये वहाँ पचास साल, साठ साल रहे, उसके बावजूद भी इनको वहाँ की नागरिकता नहीं मिलेगी। मरेंगे तो दफन यहीं होंगे। अगर ये अपना इस्लाम इस्लाम इतना कर रहे हैं, आप मैं इस्लाम की बात क्यों कर रहा हूँ? इन्होंने खिलाफत 2.0 के हर जगह जगह लिख कर लिख करके रखा हुआ है, हिंदुत्व को समाप्त करने की बात कर रहे हैं, कब्र खोदने की बात कर रहे हैं। ये वही खिलाफत है जिसकी वजह से हमारे पाँच लाख हिंदुओं को बेरहमी से मारा गया था। अगर लदीदा और आयशा इतनी पाक साफ हैं, दूध की धुली हुई हैं, तो उन्होंने अपना फेसबुक अकाउंट डीएक्टिवेट क्यों किया? आज वो सच्चाई का सामना करने से पीछे क्यों भाग रही हैं? पुलिस और आर्मी हमारे साथ है। आपने देखा पुलिस के सिर फोड़ दिए गए। गुजरात के वीडियोस आप लोगों से देखे नहीं गए होंगे। मैं सबसे पूछना चाहता हूँ, इतने खतरनाक वीडियोस वहाँ के आए हैं, पुलिस से उनका कोई रिश्ता नाता नहीं, ना उनसे दुश्मनी, दुश्मनी है काफिरों से, दुश्मनी और आप हमसे है। हमारे और उनके बीच में सिर्फ पुलिस और आर्मी खड़ी हुई है, इसलिए वो बेचारी पुलिस पिट रही है। हमको इस पुलिस का और इस आर्मी का साथ देना चाहिए। ये खूंखार और एकदम खून के प्यासे गिरोह हैं। ये रावण वहाँ जामा मस्जिद में जाकर के CAA के खिलाफ खड़ा हुआ है। शायद इस अनपढ़ को ये नहीं मालूम है, ये मेरे ज़िले का ही रहने वाला है, इसको ये नहीं मालूम कि वहाँ से आने वाले सर्वाधिक लोग जो हैं दलित हैं और वो बेचारे कितने खुश हैं, लेकिन इससे उनकी खुशी नहीं देखी जा रही है। क्या कारण है, क्या वजह है? पूछा जाना चाहिए कि किसका ब्लड है, ये पूछा जाना चाहिए, क्योंकि जो हमारे दलित समाज के भाई बहन हैं वो बहुत खुश हैं। वो जो आप खिलाफत की बात कर रहे हैं, उसी को तोड़ने का काम आर्य समाज और महर्षि देव दयानंद सरस्वती जी के विचारों पर चलने वाले हजारों लाखों लोगों ने और नेतृत्व उस समय पर किया था स्वामी श्रद्धानंद जी ने। पाँच लाख हिंदुओं की घर वापसी शुद्धिकरण कराया था, उसी वजह से उनकी हत्या की गई थी। ये खिलाफत 2.0 करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन मैं आपको आश्वस्त करता हूं, आज हजारों नहीं लाखों श्रद्धानंद जी तैयार होने की कगार में है। इनकी मां में दम नहीं है कि हिंदुस्तान का जरा सा भी बाल बांका कर दे।